नमस्कार, Chanakya IAS Academy में आपका स्वागत है। G20 शिखर सम्मेलन हाल ही में bali में संपन्न हुआ। सम्मेलन में भाग लेने वाले देशों ने, जिसमें भारत भी शामिल था, ने एक साथ वैश्विक समस्याओं को दूर करने पर सहमति जताई। इसी शिखर सम्मेलन में अगले वर्ष होने वाले शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता भारत को दी गई। इन सब के बीच एक महत्वपूर्ण घटना घटी और वह घटना थी अमेरिकी राष्ट्रपति Joe Biden और चीनी राष्ट्रपति xi jinping के बीच तीन घंटे की लंबी बैठक। यह बैठक इस रूप में काफी महत्वपूर्ण है कि अमेरिकी प्रतिनिधि सभा या हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स की अध्यक्षा नैन्सी पेलोसी के चीनी चेतावनियों के बावजूद Taiwan का दौरा करने के बाद अमेरिका चीन संबंधों को एक नए निचले स्तर पर पहुंचा दिया था। इसमें थोड़ी मिठास के घुलने के रूप में देखा जा सकता है। लंबे समय से दोनों देशों के बीच व्यापार मुद्दा, रूस यूक्रेन युद्ध सहित अन्य मुद्दों के बीच तनाव को कम करने के किसी भी इस तरह के प्रयास का स्वागत है। दोनों नेताओं ने, मतलब xi jinping और biden ने, आगे भी इसी तरह की वार्ता होने के संकेत दिए हैं। संभावना यह भी है कि अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन आने वाले महीनों में बीजिंग दौरे पर हों। Taiwan मुद्दे पर अभी भी मतभेद कायम है, परंतु biden और xi jinping वार्ता ने एक नए शीत युद्ध की शुरुआत के बारे में अंतर्राष्ट्रीय समुदाय की आशंकाओं को दूर कर दिया है। भारत के सबसे बड़े व्यापारिक साझेदार यानी कि अमेरिका और चीन दोनों ही आर्थिक मोर्चे पर मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं। चीन द्वारा अपनी जीरो कोविड पॉलिसी यानी कि शून्य कोविड नीति के तहत लगाए गए कड़े प्रतिबंधों ने फैक्ट्री के उत्पादन और उपभोक्ता खर्च पर नकारात्मक प्रभाव डाला है। चीन की वार्षिक वृद्धि के पूर्वानुमानों को संशोधित कर तीन प्रतिशत कर दिया गया है, जो दशकों में सबसे खराब है। वहीं दूसरी तरफ अमेरिकी अर्थव्यवस्था मंदी से बचने के लिए संघर्ष कर रही है। लगातार दो तिमाहियों के संकुचन के बाद जुलाई सितंबर तिमाही में अमेरिका की जीडीपी में 0.6% की वृद्धि हुई। घरेलू और वैश्विक प्रतिकूल परिस्थितियां चीन और अमेरिका के लिए द्विपक्षीय सहयोग को मजबूत करना और दूसरे देशों को भोजन और ऊर्जा की कमी को दूर करने का रास्ता दिखाना वर्तमान समय की जरूरत को पूरा करती है। अमेरिकी राष्ट्रपति biden ने तो यह स्पष्ट कर दिया है कि अमेरिका चीन के साथ विवाद या संघर्ष नहीं चाहती है और चीन के साथ मौजूद प्रतिस्पर्धा का प्रबंधन उत्तरदायित्वपूर्ण होकर करेगी, जिम्मेदारी के साथ करेगी। परंतु एक्सपर्ट्स का कहना है कि यह जिम्मेदारी क्षेत्र विशेष में, खासकर दक्षिण चीन सागर में अपनी सैन्य उपस्थिति बढ़ाने की अमेरिका की उत्सुकता, अमेरिका चीन के बीच सशस्त्र टकराव की संभावना को जीवित रखती है, परंतु इन सब के बीच एक दूसरे को गलत प्रतिस्पर्धा में फंसाने से अलग इन दो प्रभावशाली देशों को बातचीत के माध्यम से यूक्रेन युद्ध के अंत में तेजी लाने और ग्लोबल सप्लाई चेन के सामान्य संचालन को बहाल करने के प्रयासों का नेतृत्व करना चाहिए, ताकि वैश्विक व्यवस्था फिर से पटरी पर आ सके। इस प्रकार इस वीडियो में हमने हाल ही में G20 के bali शिखर सम्मेलन में xi jinping और joe biden के बीच जो तीन घंटे की बैठक हुई, उसके विभिन्न आयामों पर चर्चा की। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलते हैं नए टॉपिक के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.